Hello and good evening everyone. आज के लेक्चर में हम एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर फिजिक्स को ही कंटिन्यू रखेंगे और आज का हमारा जो टॉपिक होगा वो non rigid rotator के ऊपर होगा। और ये topic exam point of view से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये काफी टाइम 16 मार्क्स के अंदर पूछ लिया जाता है डायरेक्टली। तो स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले हमने यहाँ पे जो वर्ड यूज किए हैं non rigid rotator, इसका मतलब ही देख लेते हैं। तो non rigid rotator का पता होने से पहले हमें Rigid Rotator के बारे में पता होना चाहिए। तो एक बार हम Rigid Rotator के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पे हमने जो वर्ड यूज किया है रिजिड, रिजिड का मतलब क्या होता है? रिजिड का मतलब होता है दो पार्टिकल के बीच की जो डिस्टेंस है अगर वो फिक्स रहती है उसको हम बोलते हैं रिजिड। ठीक है, तो इसको एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। मान लिया हमारे पास ये एक मॉलिक्यूल्स है, हमने एक डायटोमिक मॉलिक्यूल्स मान लिया ए बॉन्ड बी। ठीक है, और ये जो डायटोमिक मॉलिक्यूल्स है, इस मॉलिक्यूल्स के बीच की जो डिस्टेंस है या फिर इन इस मॉलिक्यूल्स में जो एटम के बीच की डिस्टेंस है वो फिक्स है। मींस ये जो पार्टिकल है, अगर सिंपल वर्ड्स में कहना चाहूं तो ये बोल सकता हूं ये जो एटम है ये वाइब्रेट नहीं कर रहे, वाइब्रेट नहीं करेंगे तो इन पार्टिकल के बीच की जो एटम के बीच की जो डिस्टेंस है वो फिक्स रहेगी। और ये, ये जो मॉलिक्यूल्स है वो रोटेशनल मोशन के अंदर है। यहाँ पे हम आइडियल केस लेके चलते थे। आइडियल केस में बोले तो हम ये बोल सकते हैं कि हम ओनली रोटेशनल स्पेक्ट्रा लेके चलेंगे, एक मॉलिक्यूल्स के अंदर एक रोटेशनल मोशन होगा, वाइब्रेशनल मोशन नहीं होगा। ठीक है, ये हमने पढ़ा था Rigid Rotator के अंदर। और उसमें हमने क्या पढ़ा था, जब हम, जब ये मॉलिक्यूल्स रोटेट कर रहा है तो इस मॉलिक्यूल्स के ऊपर हमने डाली थी माइक्रोवेव। तो जैसे ही हम माइक्रोवेव डालते हैं तो इसकी जो रोटेशनल एनर्जी है, इस मॉलिक्यूल्स की रोटेशनल एनर्जी है वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाती है। मॉलिक्यूल्स और ज्यादा एनर्जी के साथ रोटेट करना स्टार्ट कर देगा। या सिंपल वर्ड में बोलना चाहूं तो ये बोल सकता हूं इस मॉलिक्यूल्स की जो रोटेशनल एनर्जी है वो बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी। ठीक है, तो ये हमने पढ़ा था Rigid Rotator के अंदर। और साथ ही Rigid Rotator में हमने कुछ, आ, एक एनर्जी लेवल डायग्राम देखा था, तो वहां पे देखा था तो जो एनर्जी आ रही है उस एनर्जी के बीच का जो गैप था वो बिल्कुल सेम था, कोई भी डिफरेंस नहीं था उस गैप के अंदर। तो अब non rigid rotator का कंसेप्ट कहां से आया? Non rigid rotator का कंसेप्ट आया Rigid Rotator से ही। तो ये तो हमने लिया था Rigid Rotator, ये है हमारा आइडियल केस। पर जब हम एक्सपेरिमेंटली इस चीज को ऑब्जर्व करते हैं कि जब एक मॉलिक्यूल्स रोटेट करता है उस मॉलिक्यूल्स के ऊपर हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव फॉल करते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव फॉल करेंगे या इंसिडेंट करेंगे तो ये मॉलिक्यूल्स उसको एब्जॉर्ब कर लेगा। एब्जॉर्ब कैसे करेगा ये हम ऑलरेडी रोटेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर या रोटेशनल स्पेक्ट्रा का जो वीडियो था उसमें ऑलरेडी एक्सप्लेन करके बता दिया है, एक बार फिर बता देते हैं। आ, ये मॉलिक्यूल्स जब रोटेट करेगा तो इस मॉलिक्यूल्स के लगातार जो डाइपोल मोमेंट है उस डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन चेंज होती रहेगी। और अगर इस मॉलिक्यूल्स के डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन जब रोटेट होगा तो अब डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन इस तरफ है, पॉजिटिव से लेकर नेगेटिव, ये पॉजिटिव चार्ज मान लिया, इस तरफ इस तरफ नेगेटिव चार्ज मान लिया हमने। ठीक है, ये एक पोलार मॉलिक्यूल्स है। पोलार मॉलिक्यूल्स बोले तो एक, एक तरफ पार्शियली पॉजिटिव चार्ज, दूसरी तरफ पार्शियली नेगेटिव चार्ज होगा। या सिंपल वर्ड में बोलना चाहूं तो ये बोल सकता हूं कि यहाँ पे जो मॉलिक्यूल्स है उसमें एक की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, एक की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है। आ, जैसे कि हमने यहाँ पे HCl लिया है, यहाँ पे जो Cl है वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है और जो हाइड्रोजन है वो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है। ठीक है, तो जब ये मॉलिक्यूल्स इसके ऊपर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इंसिडेंट करते हैं तो इस मॉलिक्यूल्स का लगातार डाइपोल मोमेंट चेंज होता रहता है। डाइपोल मोमेंट चेंज कैसे होगा? अब हाइड्रोजन यहाँ पे है, क्लोरीन नीचे है। अब जो डायरेक्शन होगी डाइपोल मोमेंट की ये होगी, कुछ टाइम बाद डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन ये होगी। आ, ये ऐसे डायरेक्शन हम डिनोट कर रहे हैं, ये पॉजिटिव पोल रिप्रेजेंट कर रहा है और ये नेगेटिव पोल, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन चेंज हो रही है, ठीक है, ऊपर से नीचे की तरफ डाइपोल की, डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन है। तो अब लगातार डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन चेंज हो रही है, तो हमने वहां पे देखा था क्लासिकल इलेक्ट्रोडायनामिक में एक एग्रीमेंट साइन हो रखा है कि जब कोई भी मॉलिक्यूल्स जिसका डाइपोल मोमेंट लगातार चेंज हो रहा है तो वो मॉलिक्यूल्स रेडिएशन इमिट करता है। तो ये मॉलिक्यूल्स जब रोटेट करेगा तो ये कुछ ना कुछ रेडिएशन इमिट करेगा, और रेडिएशन इमिट करेगा, कौन सी रेडिएशन इमिट करेगा? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इमिट करेगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इमिट करेगा तो ऐसे इसमें कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड होगा। तो यहाँ पे ये जो इसका इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर है, ये हमने जो यहाँ पे लाइन लगाई है ये इसका इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर है, ठीक है। जब इसका इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर और जो इंसिडेंट वेव है, इंसिडेंट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, उसका इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर की वाइब्रेशन या फ्रीक्वेंसी सेम होगी, उस टाइम ये मॉलिक्यूल्स बाहर से आने वाले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। तो जैसे ही एब्जॉर्ब करेगा तो इस मॉलिक्यूल्स के जो रोटेशनल एनर्जी लेवल्स हैं वो बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाएंगे। मान लिया अब ये मॉलिक्यूल्स कहां पे था, जे इक्वल टू ये ग्राउंड स्टेट के ऊपर था ये मॉलिक्यूल्स, जैसे ही बाहर से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव आएगी और ये उसको एब्जॉर्ब करेगा तो एब्जॉर्ब करते ही ये मॉलिक्यूल्स ग्राउंड लेवल से हाई लेवल के ऊपर चला जाएगा, मतलब इस मॉलिक्यूल्स की रोटेशनल एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। तो अब इस मॉलिक्यूल्स की रोटेशनल एनर्जी इंक्रीज होगी तो हमने वहां पे Rigid Rotator में केस निकाला था, ठीक है, इसका जो एनर्जी है वो एनर्जी हमने निकाल लिया था। पर जब एक्सपेरिमेंटली हम इस चीज को फाइंड करते हैं तो वहां पे पता चलता है ये जो मॉलिक्यूल्स है, मॉलिक्यूल्स के बीच की जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं रहती। जैसे जैसे इस मॉलिक्यूल्स की एनर्जी बढ़ेगी वैसे वैसे इस मॉलिक्यूल्स के बीच की जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है वो चेंज होना स्टार्ट हो जाएगी। मतलब अगर सिंपल वर्ड में कहना चाहूं तो मैं ये कह सकता हूं, जैसे जैसे इस मॉलिक्यूल्स की एनर्जी बढ़ रही है, रोटेशनल मोशन इस मॉलिक्यूल्स का बढ़ेगा, वैसे वैसे ये मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट करना स्टार्ट कर देगा। ये केस हमें जब एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व करते हैं तब मिलता है। तो यहां से हमें मिलता है non rigid rotator. तो non rigid rotator में क्या होता है, एक बार हम देख लेते हैं कि जो वाइब्रेशन, सॉरी जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस कैसे चेंज होता है। तो हमने फिर से एक मॉलिक्यूल्स मान लिया, ये ए बॉन्ड बी हमारे पास एक डायटोमिक मॉलिक्यूल्स है, ठीक है। और इस मॉलिक्यूल्स के ऊपर हमने ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव यहां से इंसिडेंट की, जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इंसिडेंट होगी तो ये मॉलिक्यूल्स रोटेट करेगा, और जब ये मॉलिक्यूल्स रोटेट करेगा, बहुत ज्यादा फास्ट रोटेट करेगा, तो यहां पे एक फोर्स आउटवर्ड लगेगा, एक फोर्स इस तरफ लगेगा। जब ये मॉलिक्यूल्स ऐसे रोटेट करेगा, जैसे ये पेन है, जब ये ऐसे रोटेट करेगा तो यहां से ये जो एटम है ये बाहर की तरफ फोर्स लगाएगा और यहां से भी एक फोर्स आउटवर्ड लगेगा ऐसे। तो जो फोर्स आउटवर्ड लगेगा वो फोर्स कौन सा होगा, यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आउटवर्ड लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक फोर्स ये लग रहा है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो एक फोर्स आउटवर्ड जब लगेगा तो इस मॉलिक्यूल्स के बीच की जो डिस्टेंस है या इन एटम के बीच की जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है उसके अंदर चेंज आना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे जैसे इस मॉलिक्यूल्स के रोटेशनल एनर्जी लेवल्स में चेंज आएगा वैसे वैसे इस मॉलिक्यूल्स के बीच की जो डिस्टेंस है वो चेंज होना स्टार्ट हो जाएगी। अगर डिस्टेंस सेम होती है एटम के बीच की तो हम ये बोल सकते हैं जो एटम है वो वाइब्रेट कर रहा है, और एटम वाइब्रेट करेगा तो हम उसको Rigid Rotator के अंदर तो काउंट कर नहीं सकते। तो यहाँ से हमें कंसेप्ट मिलता है non rigid rotator का। तो I hope आप समझ गए होंगे कि non rigid rotator क्या होता है। एटम के बीच की जो डिस्टेंस है डायटोमिक मॉलिक्यूल्स के बीच में जो डायटोमिक मॉलिक्यूल्स के जो एटम होते हैं, के जो एटम है उसके बीच की डिस्टेंस सेम नहीं रहती non rigid rotator के केस में। सेम क्यों नहीं रहती? क्योंकि जब जैसे जैसे उसके रोटेशनल एनर्जी लेवल्स बढ़ते हैं तो उसमें एक फोर्स आउटवर्ड लगता है, और जो फोर्स आउटवर्ड लगेगा उस आउटवर्ड फोर्स के कारण इस एटम के बीच की जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं रहेगी, उसके अंदर चेंज आता रहेगा। अगर चेंज आएगा तो हम ये बोल सकते हैं वो एटम वाइब्रेट वहाँ पे कर रहा है। तो I hope आपको non rigid rotator समझ में आ गया होगा। आप इसको एग्जाम में कैसे लिख के आना है वो देखते हैं हम अगले सेक्शन के अंदर। तो non rigid rotator का जो क्वेश्चन है वो डायरेक्ट एग्जाम में 16 मार्क्स के अंदर पूछ लेगा डायरेक्ट, हाँ non rigid rotator क्या होता है, या फिर ऐसे भी पूछ लिया जाएगा non rigid rotator diatomic molecules. भाई डायटोमिक मॉलिक्यूल्स के लिए non rigid rotator क्या होता है ये निकाल के बताओ। तो it is possible to calculate internuclear distance from microwave. अब इस लाइन का मतलब क्या है? तो यहाँ पे ये कह रहा है कि जो एटम के बीच की जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है, अगर इसको हमने कैलकुलेट करना है तो वो हम ओनली माइक्रोवेव से कर सकते हैं। ये हमने प्योर रोटेशनल स्पेक्ट्रा के अंदर भी देखा था कि ओनली माइक्रोवेव ही क्यों डालते हैं। हमने देखा हमारे पास एक डायटोमिक मॉलिक्यूल्स है, ये ए बॉन्ड बी एक डायटोमिक मॉलिक्यूल्स है और ये मॉलिक्यूल्स रोटेट कर रहा है, तो इस मॉलिक्यूल्स के रोटेशनल एनर्जी लेवल्स के अंदर अगर चेंज लेके आना है तो उसके लिए माइक्रोवेव ही काफी होती है। अगर मैं माइक्रोवेव इस मॉलिक्यूल्स के ऊपर फॉल कर दूँ तो इस मॉलिक्यूल्स के रोटेशनल एनर्जी लेवल्स में चेंज आना स्टार्ट हो जाएगा और वहाँ से हम इसकी जो एटम के बीच की जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है उसको भी बड़ी आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में बता रखा है consider a hydrogen fluoride molecules. अब हमने यहाँ पे हाइड्रोजन फ्लोराइड मॉलिक्यूल्स ले लिया, ठीक है। अब उस मॉलिक्यूल्स के हम रोटेशनल एनर्जी बढ़ाते जाएँगे। स्टार्टिंग में मॉलिक्यूल्स हमारे पास ग्राउंड लेवल के ऊपर होगा, ग्राउंड लेवल पे देखेंगे कि एटम के बीच की डिस्टेंस कितना है, फिर धीरे धीरे उस मॉलिक्यूल्स के रोटेशनल एनर्जी इंक्रीज करते जाएँगे तो हम वहाँ पे देखेंगे कि उस मॉलिक्यूल्स की जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है वो चेंज होती जाएगी। तो consider the hydrogen fluoride molecules the internuclear distance, जब जे की वैल्यू 1 होती है, एक सेकेंड, जब जे की वैल्यू 1 होती है तो जो एटम के बीच की डिस्टेंस होती है वो होती है 0.931 एंगस्ट्रॉम। जब जे की वैल्यू 4 करते हैं मतलब रोटेशनल एनर्जी इंक्रीज हो रही है, रोटेशनल क्वांटम नंबर इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे जे रिप्रेजेंट करता है रोटेशनल क्वांटम नंबर को। तो अब जे की वैल्यू यहाँ पे 1 थी, जे की वैल्यू 1 बोले तो यहाँ पे जे इक्वल टू 0 था, यहाँ पे जे इक्वल टू 1 था, यहाँ पे जे इक्वल टू 2 था, 3 था, 4 था, 5 था। तो ऐसे जे की वैल्यू जब इंक्रीज हो रही है तो जे की वैल्यू जब 4 थी तो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस कितनी थी, 0.938 एंगस्ट्रॉम। यहाँ पे 1 था, यहाँ पे 8 है, मतलब कुछ ना कुछ डिस्टेंस इंक्रीज हुई है एटम के बीच की जैसे जैसे रोटेशनल एनर्जी बढ़ी है। अब जे की वैल्यू 6 करती तो यहाँ पे जो एनर्जी थी वो ये होती है, J equal to four था, जब एनर्जी कितनी थी zero point nine six nine angstrom. तो यहाँ पे जो एनर्जी है वो थ्री वन है लास्ट में और यहाँ पे सिक्स नाइन है। मतलब यहाँ से हमें एक्सपेरिमेंटली पता लगा कि जैसे जैसे हम किसी मॉलिक्यूल्स के रोटेशनल एनर्जी लेवल्स बढ़ाते हैं या उस मॉलिक्यूल्स की रोटेशनल एनर्जी बढ़ाते हैं तो उस मॉलिक्यूल्स की जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है वो चेंज होती रहती है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर चलते हैं। It means that the separation between lines B decrease with J increase. Means, हमने, आ, जो Rigid Rotator है, Rigid Rotator में देखा था जो लाइंस के बीच की डिस्टेंस है वो फिक्स थी। अब non rigid rotator के केस में क्या होगा, यहाँ पे जो लाइन के बीच की जो डिस्टेंस है वो फिक्स नहीं रहेगी, यहाँ पे डिस्टेंस कम होती जाएगी, या फिर हम ये बोल सकते हैं जैसे जैसे जे की वैल्यू बढ़ेगी वैसे वैसे जो बी है उस बी की वैल्यू डिक्रीज होती जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। So we can say that B is not constant but it is also decrease with increase in J value. तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं जो बी है वो कांस्टेंट नहीं है, बी की वैल्यू जे के साथ चेंज होती रहेगी। अगर जे बढ़ेगा तो बी की वैल्यू कम हो जाएगी, अगर जे कम होगा तो बी की वैल्यू ज्यादा हो जाएगी। यहाँ पे एक पॉइंट और बता देता हूं मैं, एक बात और बता देता हूं, अगर आप non rigid rotator को समझना चाहते हैं तो आप एक बार Rigid Rotator का जो लेक्चर अपलोड कर रखा है वो काफी टाइम पहले, तकरीबन एक साल पहले अपलोड किया था, आप उस लेक्चर को एक बार देखो तो आपको जो non rigid rotator है वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। और एक पॉइंट और बता देता हूं आगे चलने से पहले, Rigid Rotator और non rigid rotator में से डेफिनेटली एक सिक्सटीन मार्क्स के अंदर क्वेश्चन पूछा जाएगा, चाहे आप एग्जाम में पर्ची भी पाड़ के लेके जा सकते हैं, इतना इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। तो अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। The bond length increase with increase in J. जो एटम है ए बॉन्ड बी, जैसे जैसे मैं जे मतलब रोटेशनल क्वांटम नंबर की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ाऊंगा वैसे वैसे इनके बीच की जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है या बॉन्ड लेंथ है उसमें चेंज आता जाएगा। तो the bond length increase with increase in J value and the bond between molecules is non rigid. Non rigid का मतलब यहाँ पे ये है कि एटम के बीच की डिस्टेंस फिक्स नहीं रहेगी, एटम के बीच की डिस्टेंस चेंज होगी, जैसे जैसे उसकी रोटेशनल एनर्जी इंक्रीज होगी वैसे वैसे एटम के बीच की या फिर जो डायटोमिक मॉलिक्यूल्स के, आ, डायटोमिक मॉलिक्यूल्स, ये हमारे पास डायटोमिक मॉलिक्यूल्स, इसमें जो एटम के बीच की डिस्टेंस है ये फिक्स नहीं रहेगी, ये चेंज होगी। या फिर सिंपल वर्ड में बोलना चाहूं तो ये बोल सकता हूं भाई वो मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट करेगा जैसे जैसे उसकी रोटेशनल एनर्जी बढ़ेगी। तो it is quite observe that increase in the frequency of rotation, the centrifugal force tends to increase, hence the atom are more appreciate each other. मतलब यहाँ पे ये कह रहा है कि जब एक्सपेरिमेंटली इस चीज को ऑब्जर्व किया गया, जैसे जैसे रोटेशनल एनर्जी लेवल्स बढ़ रहे हैं, तो ये हमारे पास एक एटम है, ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है वैसे तो ये पॉइंट कि जैसे जैसे इसके रोटेशनल एनर्जी लेवल्स बढ़ते हैं, रोटेशनल एनर्जी लेवल्स बढ़ेंगे तो यहाँ पे एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स और लगेगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा आउटवर्ड, ठीक है। अब जब ये आउटवर्ड ये फोर्स लगेगा तो ये जो एटम है, इस एटम के बीच की जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है वो सेम नहीं रहेगी, उसके अंदर कुछ ना कुछ चेंज आएगा definitely. When the molecules rotate with elastic bond between them, they may have vibration energy also.
अब अगर मॉलिक्यूल्स के बीच में जो हमने एटम लिए हैं ए बॉन्ड बी, ये हमारे पास एक मॉलिक्यूल्स है और इस मॉलिक्यूल्स के बीच का जो बॉन्ड है, ए और बी के बीच का जो बॉन्ड है वो इलास्टिक बॉन्ड है। अगर इलास्टिक बॉन्ड होगा तो ये एटम डेफिनेटली वाइब्रेट करेगा। अगर वाइब्रेट करेगा तो हम ये बोल सकते हैं ये, ये जो बॉन्ड है वो रिजिड नहीं है। उसके बाद next point, as the bond stretch and the compress with change in frequency of rotation. मतलब जैसे जैसे रोटेशन की फ्रीक्वेंसी चेंज होगी, रोटेशन की फ्रीक्वेंसी मतलब ये ए बॉन्ड बी मॉलिक्यूल्स, कभी मॉलिक्यूल्स ज्यादा, मतलब एक बार तो इसकी रोटेशनल एनर्जी हम ज्यादा कर दें, दूसरी बार हम इसकी रोटेशनल एनर्जी कम कर दें, तो जैसे जैसे इसकी रोटेशन की फ्रीक्वेंसी चेंज होगी वैसे वैसे ये जो दो एटम के बीच की इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है उसके अंदर चेंज आएगा। And we can consider the consider of molecules as a simple harmonic motion. तो हम यहाँ पे कंसीडर करके चलते हैं हमारे पास जो मॉलिक्यूल्स है वो किसकी तरह बिहेव करेगा, एक सिंपल हार्मोनिक मोशन की तरह बिहेव करेगा, ठीक है, क्योंकि मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट कर रहा है, वाइब्रेट कर रहा है तो हम उसको सिंपल हार्मोनिक मोशन लेके चल सकते हैं। उसके बाद next point, the more accurate, एक second, the more accurate description of the diatomic molecule, molecules is to consider them non rigid rotator. तो भाई बात कुछ ऐसी है, जब Rigid Rotator को पढ़ा गया तो हमने देखा कि मॉलिक्यूल्स के बीच की जो डिस्टेंस है वो चेंज हो रही है। अगर मॉलिक्यूल्स के बीच की डिस्टेंस चेंज हो रही है तो हम उसको उस अप्रोक्सीमेशन से सोल्व नहीं कर सकते, तो हमें एक नई अप्रोक्सीमेशन चाहिए इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए। तो जो नई अप्रोक्सीमेशन हम लेके आए उसको हम बोलते हैं non rigid rotator, ठीक है। Such that the atom are connected by a spring. तो हमने मान लिया हमारे पास ए, ए एटम है, ये बी एटम है और ये किसी एक स्प्रिंग से कनेक्ट है, और जब ये स्प्रिंग से कनेक्ट है तो ये मॉलिक्यूल जब रोटेट करेगा, रोटेट करेगा तो एक फोर्स आउटवर्ड लगेगा ऐसे, और जब फोर्स आउटवर्ड लगेगा उस आउटवर्ड फोर्स लगने के कारण ये जो स्प्रिंग है वो स्ट्रेच होगा, स्ट्रेच होगा मतलब उसके बीच की जो डिस्टेंस है वो चेंज होगी। और किसके कारण चेंज होगी, जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगा हो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण इसकी डिस्टेंस चेंज होगी। Such that the atom are connected by a spring as the molecules rotate, ठीक है, the atom experience centrifugal force. यहाँ पे ये बताया गया जो एटम है, दोनों एटम वो एक स्प्रिंग से जुड़े हुए हैं और जब ये एटम रोटेट करेंगे, रोटेट करेंगे तो यहाँ पे एक फोर्स लगेगा, उस फोर्स का नाम क्या बताया, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, और उस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण इस एटम के बीच की जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है वो सेम नहीं रहेगी, वो चेंज होती रहेगी। The speed of rotation increase, we can say that J is increase. अगर रोटेशन की स्पीड अगर मैं बढ़ाऊंगा तो जे की वैल्यू इंक्रीज होगी या जे की वैल्यू इंक्रीज होगी, सॉरी बीच में एक कॉल आ गई थी, एक बार फिर से देखते हैं इस पॉइंट को। The speed of rotation increase, अगर रोटेशन की स्पीड इंक्रीज हो रही है, रोटेशन की स्पीड इंक्रीज कब होगी, जब हम जे की वैल्यू इंक्रीज करेंगे, मतलब रोटेशनल क्वांटम नंबर की वैल्यू जैसे ही इंक्रीज होगी इसके मॉलिक्यूल्स के रोटेट करने की जो स्पीड है वो इंक्रीज हो जाएगी, और जैसे जैसे स्पीड इंक्रीज होगी तो एक फोर्स आउटवर्ड लगेगा, बाहर की तरफ लगेगा, और उस जो बाहर की तरफ फोर्स लगेगा उसके कारण इसके बीच की जो डिस्टेंस है वो चेंज हो जाएगी।
The nuclei throw outward, तो ये जो न्यूक्लियाई है वो आउटवर्ड एक फोर्स लगाएँगे बाय लार्ज सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, और वो फोर्स क्या होगा, बहुत ज्यादा होगा। तो यहाँ पे हमने लिख रखा है जे इंक्रीज होगा तो जो बी है वो डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर चलते हैं। So we need to improve our model. तो यहाँ पे जो मॉडल है अब उसको इंप्रूव, आ, इंप्रूव करने की जरूरत थी, क्योंकि Rigid Rotator से हम इस प्रॉब्लम को सोल्व नहीं कर सकते थे, क्योंकि यहाँ पे जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है पार्टिकल के बीच की वो चेंज हो रही थी। तो उसके लिए हमने एक नई अप्रोक्सीमेशन ली। अब चेंज किसके कारण हो रही थी वो बता रखा है यहाँ पे, taking effect of centrifugal distortion. अब सेंट्रीफ्यूगल डिस्टोर्शन के कारण जो पार्टिकल के बीच की जो डिस्टेंस थी वो चेंज हो रही थी। अब हम इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व करेंगे, हमने Rigid Rotator का जो रिजल्ट निकाला था उस रिजल्ट के अंदर हम एक करेक्शन टर्म ऐड कर देंगे। जो करेक्शन टर्म ऐड करेंगे वो होगी सेंट्रीफ्यूगल डिस्टोर्शन की, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर चलते हैं। तो जो एनर्जी हम निकालेंगे non rigid rotator के केस में, वो एनर्जी निकालेंगे हम ये, ये वाली जो एनर्जी है, ये एनर्जी हमने निकाली थी Rigid Rotator के केस में। अब यहाँ पे हमने एक टर्म और ऐड कर दी, ये वाली टर्म हमने यहाँ पे ऐड कर दी, और ये जो टर्म है वो क्या रिप्रेजेंट कर रही है, सेंट्रीफ्यूगल डिस्टोर्शन वाली टर्म को रिप्रेजेंट कर रही है। अब ये वाली टर्म या तो आप इसको एग्जाम में इतना करके छोड़ सकते हो, अगर, आ, सात या आठ मार्क्स के अंदर आता है तो आपको नंबर मिल जाएँगे, अगर सिक्सटीन मार्क्स में आता है तो आप इसको कंप्लीट करेंगे। अब ये वाली टर्म कहाँ से आई, कैसे आई, ये भी हम देखते हैं। तो let us try to understand the origin of this equation. अभी ये इक्वेशन आई कहां से, इसके बारे में जानने की थोड़ा सा कोशिश करते हैं। तो simply approach on the basis of classical behaviour. अब क्लासिकल बिहेवियर देखते हैं। तो हमने ये डायटोमिक मॉलिक्यूल्स मान लिया, ये ए एटम है, ये बी एटम है। ए एटम का मास हमने एम वन मान लिया, बी एटम का मास एम टू मान लिया, और ये हमने मान लिया सेंटर ऑफ मास इसका, ठीक है। अब इसके, अब ये मॉलिक्यूल स्टार्टिंग में किसमें, इक्विलिब्रियम कंडीशन में है, ठीक है। और इक्विलिब्रियम कंडीशन में है तो हम इसकी जो डिस्टेंस है वो क्या मान लेते हैं, इक्विलिब्रियम कंडीशन में हम दो एटम के बीच की डिस्टेंस मान ली are not. अब ये मॉलिक्यूल्स के ऊपर हमने, अ, जो माइक्रोवेव है वो इंसिडेंट करना स्टार्ट किया, तो इस मॉलिक्यूल्स की जो रोटेशनल एनर्जी है वो इंक्रीज होगी, रोटेशनल एनर्जी इंक्रीज होगी तो एटम के बीच की जो डिस्टेंस है वो चेंज होगी। तो अब हम किसी भी इंस्टेंट के ऊपर मान लेते हैं कि, अ, जैसे ही इसकी इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस चेंज हुई तो हमने टी टाइम के ऊपर, किसी भी टाइम के ऊपर हमने मान लिया कि इसकी जो एटम के बीच की डिस्टेंस है वो आर है, ठीक है। तो यहाँ पे दो फोर्स लगेंगे, पहला जो फोर्स लगेगा वो लगेगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, दूसरा जो फोर्स लगेगा वो हम बाद में देखते हैं, पहले सेंट्रीफ्यूगल फोर्स देखते हैं। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है हमारे पास, M V square by R, और हम इसको लेके चलेंगे mu V square by R. अब यहाँ पे म्यू क्या है, म्यू है यहाँ पे रिड्यूस मास। यहाँ पे ये जो टू बॉडी प्रॉब्लम है उसको सोल्व करना थोड़ा सा मुश्किल था। हम यहाँ पे ये लेके चलते हैं कि ये वन बॉडी, आ, इस टू बॉडी प्रॉब्लम को हम with the help of reduce mass one body problem के अंदर कन्वर्ट कर लेंगे, तो इस प्रॉब्लम या इस प्रो-, इस प्रॉब्लम को सोल्व करना काफी इजी हो जाएगा। अब कैसे सोल्व करते हैं, आ, टू बॉडी प्रॉब्लम को वन बॉडी प्रॉब्लम में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो हमने मान लिया ये हमारे पास मॉलिक्यूल्स है किसका, एच सी एल का, ठीक है। तो जो क्लोरीन है, क्लोरीन का मास हाइड्रोजन के कंपेयर में बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लेके चलेंगे, ये जो क्लोरीन है वो रेस्ट में है और जो हाइड्रोजन है वो ऐसे वाइब्रेट कर रहा है। तो हाइड्रोजन वाइब्रेट करेगा, एक पार्ट, एक जो एटम है वो रेस्ट में है, ठीक है, और दूसरा एटम किसमें है, मोशन में है वो वाइब्रेट कर रहा है, मतलब हम यहाँ पे डीकपल्ड वाइब्रेशन का केस लेके चलेंगे। डीकपल्ड वाइब्रेशन क्या होती है, एक वाइब्रेशन ये होती है दोनों मॉलिक्यूल्स ऐसे वाइब्रेट करेंगे, ठीक है। एक वाइब्रेशन ये होती है एक मॉलिक्यूल्स बहुत हैवी है, ये वाला मॉलिक्यूल्स बहुत हैवी, दूसरा मॉलिक्यूल्स ऐसे वाइब्रेट करता रहेगा, इसको बोलते हैं डीकपल्ड वाइब्रेशन। तो हमने यहाँ पे डीकपल्ड वाइब्रेशन का केस लिया है। तो अब एक एटम अप्रोक्सीमेट रेस्ट में लेके चलते हैं हम, तो रेस्ट में जब लेके चलेंगे तो हम उसको रिड्यूस मास के, आ, टू बॉडी प्रॉब्लम को वन बॉडी प्रॉब्लम में कन्वर्ट कर लेंगे, और हमने यहाँ पे मान लिया ये रिड्यूस मास में हमने कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। आ, तो उसके बाद ये जो v है, v हमारे पास लीनियर वेलोसिटी होती है और मॉलिक्यूल्स घूम रहा है सर्कुलर मोशन में। अब जब सर्कुलर मोशन में घूमेगा तो हम यहाँ पे एंगुलर वेलोसिटी लेके चलेंगे, और लीनियर वेलोसिटी का और एंगुलर वेलोसिटी का जो रिजल्ट होता है वो होता है v is equal to r omega. Eleventh class में आपका पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे जो v है उसको आर ओमेगा से रिप्लेस कर देंगे, तो यहाँ पे आर ओमेगा से रिप्लेस करेंगे तो यहाँ पे v का स्क्वायर है तो यहाँ पे आर का स्क्वायर और ओमेगा का स्क्वायर हो जाएगा, एक आर से एक आर यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा और एफ सी आ जाएगा हमारे पास, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ये आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, एक फोर्स आउटवर्ड लग रहा है तो एक फोर्स इनवर्ड भी लगेगा। अगर outward force, complete force outward लगता तो ये एटम बहुत दूर चले जाते, ठीक है, पर एटम इतना दूर नहीं जाते हैं, स्प्रिंग ऐसे वाइब्रेट करता है, वाइब्रेट करता है मतलब एक फोर्स आउटवर्ड लग रहा है, दूसरा फोर्स इनवर्ड लग रहा है। जो फोर्स इनवर्ड लगेगा वो लगेगा रिस्टोरिंग फोर्स, ठीक है। तो जैसे ही रिस्टोरिंग फोर्स का जिक्र आता है तो वहां पे हम हुक्स लॉ लेके आते हैं। Hooke's law stress directly proportional है स्ट्रेन, जितना ज्यादा हम फोर्स लगाएंगे उतना ही ज्यादा उसकी जो लेंथ है उसके अंदर चेंज आएगा। तो यहाँ पे हमने यही लिया, जो फोर्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लेंथ के। लेंथ इनिशियली कितनी थी, इनिशियली लेंथ थी हमारे पास are not, और are not क्या थी, इक्विलिब्रियम की डिस्टेंस। अब मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट करेगा किसी भी इंस्टेंट के ऊपर, हमने मान ली उसकी जो डिस्टेंस है वो क्या थी, आर, ठीक है। वाइब्रेट किया तब उसकी डिस्टेंस ये थी, और जब इक्विलिब्रियम कंडीशन में था तब उसकी डिस्टेंस ये थी। अब चेंज कितना आया भाई, आ, ज्यादा क्या है, आर है, और ये क्या है, are not, तो आर में से are not minus कर दिया, ठीक है। अब ये जो आ, दोनों फोर्स हैं, एक फोर्स आउटवर्ड लग रहा है, एक इनवर्ड लग रहा है, दोनों फोर्स लगेंगे इक्वल एंड अपोजिट, तो हम दोनों फोर्स को इक्वल लेके चल सकते हैं। अब जैसे ही दोनों फोर्स को इक्वल लेके चलेंगे कि दोनों फोर्स इक्वल लगेंगे, अगर एक फोर्स भी ज्यादा लग रहा होता तो मॉलिक्यूल्स, अगर अंदर का फोर्स ज्यादा लग रहा होता तो मॉलिक्यूल्स बिल्कुल एक दूसरे में ओवरलैप हो जाते, अगर बाहर का फोर्स ज्यादा लगता तो मॉलिक्यूल्स, सॉरी मॉलिक्यूल्स नहीं, जो एटम है वो बहुत दूर चले जाते। तो हमने लेके चला, हम यहाँ पे लेके चले हैं कि दोनों फोर्स इक्वल लग रहे हैं। तो आ, जो इक्वेशन ये है और इक्वेशन नंबर सेकंड और इक्वेशन नंबर थर्ड, हम इनको कंपेयर करेंगे। कंपेयर करने के बाद हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा ये, ठीक है। कुछ नहीं किया, यहाँ पे ये वाली जो टर्म है वो इसके बराबर रख दी, क्योंकि इनकी लेफ्ट हैंड साइड सेम है, इक्वल है, तो राइट हैंड साइड भी इक्वल होगी। यहाँ पे यही किया है, लिख लिया इसको, बोल दिया इक्वेशन नंबर फोर। के को अंदर मल्टीप्लाई करो, के को इसके साथ भी मल्टीप्लाई किया, के को इसके साथ भी मल्टीप्लाई किया, ये इक्वेशन आ जाएगी। अब यहाँ से के are note की वैल्यू, इस के are note को तो रखते हैं यही, ये वाली टर्म उठा के लेके जाते हैं उस तरफ, ठीक है, या फिर ये वाली जो टर्म है इसको उस तरफ उठा के लेके जाएंगे, इस तरफ माइनस का उस तरफ जाके ये प्लस का हो जाएगा, और ये वाली टर्म उठा के उस तरफ लेके जाएंगे, इस तरफ ये प्लस का उस तरफ जाके ये माइनस का हो जाएगा, ये टर्म आ जाएगी हमारे पास, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट में आर इस टर्म में भी है और आर इस टर्म में भी है, दोनों में कॉमन निकाल लेते हैं। कॉमन निकालने के बाद आर बाहर, यहाँ से के बच जाएगा, यहाँ से म्यू ओमेगा स्क्वायर बच जाएगा, ये लिख दिया। अब यहाँ से हम वैल्यू निकालेंगे किसकी, आर की। तो आर को तो हमने रखा यहीं, ये वाली टर्म उठा के इक्वल टू के साइड से उस तरफ लेके जाएंगे तो आर की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास ये, ठीक है। I hope इतना समझ में आ गया होगा। उसके बाद आगे की बात करते हैं, जो टोटल एनर्जी है, टोटल एनर्जी क्या होती है हमारे पास, टोटल एनर्जी होती है kinetic energy plus potential energy. Kinetic energy क्या होती है, one by two M V square, और पोटेंशियल एनर्जी स्प्रिंग के इलेवंथ क्लास में निकाली थी, आपको I hope याद होगी, या फिर बीएससी में भी काफी टाइम हम निकालते हैं। तो जो पोटेंशियल एनर्जी होगी वो one by two K x square हम ये निकालते हैं। एक्स स्क्वायर मतलब क्या है, यहाँ पे आर माइनस are note, ठीक है। तो हमने यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी ली, काइनेटिक एनर्जी, ये वाली काइनेटिक एनर्जी कहां से आई, तो ये जब मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे में हम पढ़ते हैं तो हम वहां पे काइनेटिक एनर्जी को इस फॉर्म में भी एक बार निकालते हैं। एक सेकेंड, एक सेकेंड, इसको भी एक बार मैं बता देता हूं कहां से आई है ये टर्म। काइनेटिक एनर्जी होती है हमारे पास one by two M V square. V क्या है, लीनियर वेलोसिटी, इसको चेंज कर लो, वी की जगह क्या लिखेंगे, वी की जगह लिखेंगे हम आर ओमेगा। तो यहाँ पे आ जाएगा आर स्क्वायर और ओमेगा स्क्वायर, साथ में एम और वन बाय टू, ठीक है। अब एम आर स्क्वायर क्या होता है, एम आर स्क्वायर होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो एम आर स्क्वायर की जगह हम क्या लिख सकते हैं, आई, ठीक है। तो ये टर्म वहीं से आ रखी है, I omega square plus potential energy, ये काइनेटिक एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी। अब यहाँ पे R minus R naught, R minus R naught जो इक्वेशन नंबर फोर है यहां से निकाल सकते हैं। आर माइनस are note यहीं रखा, के की वैल्यू, के को उठा के उस तरफ लेके चले जाएंगे, आर माइनस are note की वैल्यू ये आ जाएगी हमारे पास, ठीक है। ये वैल्यू हमने यहाँ पे पुट की, पुट करने के बाद हमारे पास इक्वेशन आ जाएगी ये वाली। उसके बाद जो फर्स्ट टर्म है उस फर्स्ट टर्म को रखते हैं हम यहाँ पे एज it is. अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे म्यू क्या है, म्यू है हमारे पास मास, रिड्यूस मास, और ये हो जाएगा हमारे पास आर आर, और इन दोनों का स्क्वायर कर दूं तो क्या आ जाएगा हमारे पास एम आर स्क्वायर, ये होता है हमारे पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो अब हम, हमने इस टर्म को मोमेंट ऑफ इनर्शिया की टर्म में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया की टर्म में जब कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास इक्वेशन आ जाएगी ये। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर चलते हैं। अब यहाँ पे जो रिजल्ट आया है, ये वाला जो रिजल्ट आया है, इसको हम एंगुलर मोमेंटम की टर्म में चेंज कर लेंगे। एक पॉइंट मैं बता देता हूं, अगर आपको ये टॉपिक करना है तो थोड़ा सा मोमेंट जाइए और मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे में पढ़ के आइए, वहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है और angular momentum, moment of inertia की टर्म ये क्या होता है, मतलब जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का जो चैप्टर है वो आपको पता होना चाहिए। मोमेंट ऑफ इनर्शिया की टर्म, मोमेंट ऑफ इनर्शिया की टर्म में हम काइनेटिक एनर्जी को कैसे लिखते हैं और जो एंगुलर मोमेंटम है उसको कैसे लिखते हैं। तो ये वाली जो टर्म है इसको हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया में लिख की टर्म में चेंज करेंगे तो एल क्या होता है हमारे पास, आई ओमेगा। तो यहाँ पे क्या है, आई ओमेगा है, तो इसको हम एल के अंदर चेंज कर देंगे। तो हमने यहाँ पे एल के अंदर उसको चेंज कर दिया और बाकी की इक्वेशन है वो एज it is यहाँ पे लिख दी। अब हम यहाँ पे क्वांटम मैकेनिक्स का यूज करेंगे। क्वांटम मैकेनिक्स में हम एल की वैल्यू निकालते हैं, एल की वैल्यू आती है root J into J plus one, ये वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे। पुट करने के बाद हमारे पास इक्वेशन आएगी ये। तो अप्रोक्सीमेट हमने जो non rigid rotator है उसकी वैल्यू निकाल ली है। थोड़ा सा जल्दी करना पड़ेगा क्योंकि स्पेस बहुत कम रहता है, फोन ने दो, दो बार वार्निंग दे चुका है। आ, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर चलते हैं।
अब यहाँ पे ये जो एनर्जी हमने निकाली है, अब हम इसको वेव नंबर की फॉर्म में लेके आएंगे। और वेव नंबर की फॉर्म में जब हम एनर्जी को निकालते हैं तो इसको हम एचसी से डिवाइड कर देंगे। एचसी से डिवाइड करने के बाद हमारे पास फ्रीक्वेंसी आ जाएगी, ठीक है। एचसी से डिवाइड करते ही जैसे ही हम इस ऊपर वाली इक्वेशन को एचसी से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास वेव नंबर की फॉर्म, वेव नंबर मिल जाएगा हमें एनर्जी की फॉर्म में। और उसके बाद हमें इसके अंदर थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। ये वाली जो टर्म है, इस टर्म को हम किस में लिखेंगे, ये वाली जो कंप्लीट टर्म है इसको हम लिख देंगे four B square by mu bar square, और साथ में जे स्क्वायर पर ये वाली टर्म यहाँ पे एज इट इज आएगी। अब ये वाली जो टर्म है इसको हम लिखेंगे डी और बाकी की जो टर्म है वो एज इट इज। तो हमने यहाँ पे ये जो non rigid rotator की जो एनर्जी है वो हमने यहाँ पे निकाल ली। आई होप आपको थोड़ा ये समझ में आया होगा। और लास्ट में हमने थोड़ा सा जल्दी इसलिए किया था क्योंकि जो फोन के अंदर स्पेस है वो बहुत कम रहता है। तो आई होप अगर कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो, ठीक है, मैसेज या कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं बता दूंगा। Thank you.